हेलो दोस्तों, welcome to onoostudy। और आप भी यदि सोच रहे हैं कि यार मेरा बिजली का बिल आ चुका है और मैं कैसे भरूं, आपके पास तुरंत धनी का नोटिफिकेशन आया है कि आपका बिजली का बिल आ चुका है, आप हमारे यहाँ से भरिए, आपको पाँच परसेंट कैशबैक मिलेगा अप टू ढाई सौ रुपीज़। तो देखिए ठहर जाइए, आपको कुछ नहीं मिलने वाला, एक रुपये भी नहीं देने वाला धनी। आपको दिखा देता हूँ क्या सच्चाई है धनी की, ठीक है। रुक जाओ, अभी रुक जाओ, इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता हूँ, इसलिए लाइक कर देना, ठीक है। हाँ तो भाई साहब ये जैसे ही खुल गया आपके सामने, पचास हज़ार की क्रेडिट लिमिट जिसे चाहिए ना केवल वो ही ख़रीदो। और ये आपको कितने में पड़ेगी आपको मैं बता देता हूँ, ये पड़ेगी पाँच सौ रुपये में ही पड़ेगी। ढाई सौ रुपये का कोई कैशबैक नहीं मिलता, वो धनी कैश में आता है। मैं आपको दिखाऊंगा रियल्टी मेरे अकाउंट की, ठीक है, रियल्टी दिखाऊंगा। तो यहाँ पर अकाउंट में चलते हैं और ये लीजिए कितना कैशबैक दे रहा है, ढाई सौ। मेरे पास बारह सौ उनतालीस रुपये कैशबैक पड़ा है धनी कैश में। दो क्या दोगे ढाई सौ रुपये में, क्या लोगे ढाई सौ रुपये कैशबैक दे रहा है, क्या दो, क्या दिया तुमने ढाई सौ रुपये में। तो धनी कैश जो है वो मेरे पास कितना पड़ा हुआ, बारह सौ सत्तावन रुपये। आपको मैं दिखा देता हूँ कि मैंने एक बिल पेमेंट किया था इससे, ठीक है। सर्विसेज में यदि मैं जाऊँ, लगभग इसका पासवर्ड शायद यही है, ठीक है। सर्विसेज में अपन जाएँ और यहाँ पर मैं आपको ट्रांजैक्शन दिखाऊँ तो ट्रांजैक्शन जो है ये देखिए, जे बी बी एन एल से मैंने बिल पेमेंट किया है छत्तीस सौ बारह रुपये का। और यहाँ पर आपको कैशबैक कितना मिलना था, पाँच परसेंट कैशबैक आ गया, कैशबैक आ गया, कैशबैक नहीं आया ना कैशबैक। तो दोस्तों आपको क्या है, ये पागल बना रहा है धनी। इसका जो कैशबैक आता है वो आपको धनी कैश में आता है। आपको सच्चाई दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये रहा आपका एक सौ अस्सी रुपये कैशबैक इलेक्ट्रिसिटी बिल पर। मुझे चाहिए ही नहीं, मुझे तो बिल्कुल भी चाहिए ही नहीं भाई, मत दो मुझे ये कैशबैक। मैं कहता हूँ इस कैशबैक को ले लो, इस पूरे बारह सौ रुपये के कैशबैक को ले लो और इसमें से एक सौ तेईस रुपये मुझे दे दो बस। मैं तो ये कहता हूँ, मुझे नहीं चाहिए ये भाई कैशबैक। ये तुम्हारा कैशबैक जो है इसे धर लो कैशबैक। तो ये ओरिजिनलिटी है धनी की, ठीक है। मैंने बहुत बार आपको ओरिजिनलिटी बताने की कोशिश की है, तो ये ओरिजिनलिटी है धनी की। धनी मेंबरशिप का भी आपको मैंने बता दिया है, ये पाँच सौ रुपये की ही पड़ेगी आपको, ठीक है। हालांकि पचास हज़ार क्रेडिट लिमिट दे रहा है, वो अच्छी बात है। पाँच सौ रुपये में आपको एक साल के लिए, इससे बढ़िया कोई ऑप्शन आपको दिखेगा नहीं। तो ले लो, आपको यदि ज़्यादा ख़रीदारी आप करते हो, बट आपको सारी जो ख़रीदारी करनी होगी वो धनी स्टोर से ही करनी होगी। ये इसका नेगेटिव पॉइंट है, सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि आपको वो प्रत्येक सामान एम आर पी में ही देगा, आपको किसी प्रकार का कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। ये गारंटी है मेरी। अभी जो कैशबैक दे रहा है ना वो भी धीरे धीरे बंद हो जाएगा। मैंने देखा है, पहले बहुत सामान थे इस पर जो आप लोग डिस्काउंट में मिल रहे थे, बट अब नहीं मिलते। तो धीरे धीरे इसके जो यूजर्स हैं वो धनी प्लस में कन्वर्ट हो जाएंगे, सारे ऑफर्स को बंद कर देगा। आपको बे आप जब मन नहीं करेगा ना फिर भी आपको धनी स्टोर से ही सामान ख़रीदना पड़ेगा। क्यों? इसके पास कस्टमर्स ऐसे हैं जिन्होंने पाँच सौ रुपये दिए, आपका वो पाँच सौ रुपया कस्टमर को इधर से उधर नहीं होने देगा, ठीक है। तो ये एक बिजनेस की जो अप्रोच होती है, हमेशा सेलिंग की जो अप्रोच होती है, जिसका फंडा सेलिंग के एक फंडामेंटल का उपयोग किया है, प्रीमियम भरवा लो आपका बंदा आपके पास रहेगा। ये एक फंडामेंटल होता है बिजनेस से अप्रोच का, बिजनेस को बढ़ाने का, तो उसका उन्होंने उपयोग किया है और सभी लोग इसमें फंसते चले जा रहे हैं। हालांकि मैंने तो नहीं किया है पे और मुझे करना भी नहीं, क्योंकि मुझे चाहिए ही नहीं पचास हज़ार क्रेडिट, क्या करूँगा जब सामान सस्ता नहीं मिल रहा है आपको। अमेजन बीस परसेंट कैशबैक दे देता है सामान पर अप टू सौ रुपये, ठीक है, दस परसेंट कैशबैक दे देता है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स पर अप टू साढ़े सात सौ। मैं क्यों ख़रीदूँगा भाई, मैं क्यों आऊँगा धनी स्टोर पर? मुझे पाँच सौ रुपये से ज़्यादा तो मैं एक साल में फ़ायदा कर लूँगा। आपको पता है धनी प्लस का फ़ायदा क्यों नहीं है? क्योंकि इससे यदि आप पचास हज़ार का सामान मंगा रहे हो ना, तो आपको कितना परसेंट कैशबैक मिला, एक परसेंट जब आपको मिलेगा इसका पूरा, तब जाकर आपका क्या पाँच सौ रुपये चुकेगा। मैं इससे अच्छा मैं दस परसेंट और बीस परसेंट वाले ऑप्शन को चुनूँगा ना, जो अमेजन के पास है, जो हमसे पैसा पह, पहले ले भी नहीं रहा है, बिना पेमेंट पहले लिए दे रहा है। तो इतना तो इतने की तो मैं बचत कर लूँगा, पाँच सौ रुपये की तो मैं क्या कर लूँगा, पाँच सौ रुपये से ऊपर की तो मैं बचत कर लूँगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं ये बताना चाहता था बस, और, और कोई वो नहीं है दोहरा, ठीक है। तो आप आपने तो क्या है पहले पाँच सौ रुपये पे कर दिए, फिर आप पाँच सौ रुपये बचाओगे भी नहीं इस पर, तो आपका तो बहुत महंगा पड़ जाएगा ये।